जिससे लौकी या घिया नहीं पसंदोना उसे एक बार इसके छिलके की सबजी खिला के देखो उसको लौकी से प्यार हो जाएगा तो इसके लिए लौकी का मोटा मटा चिलका काट लो और फिर उसको बारीक बारीक काट के पानी डाल के हल्दी और नमक के साथ 5-7 मिनट उबाल लो जादा नहीं पकाना है और फिर इसको छान के अलग रख लो फिर तेल गरम करो उसमें ये कलॉंजी के बीच जीरा और थोड़ी सी लाल मिर्च ये डालके चौक लगा लो और यही चिलके डालके थोड़ा सा भूनते जाओ इसमें नमक डाल दो और 5-7 मिनट ढग ढग के पकाओ चिलका निकालने के बाद जो लौकी बचेगी ना उसका रायता, सबसी, कुछ भी बना लेना पर फेकना नहीं अब इसमें हल्दी और लाल मेच पाउदर जरा जरा से डालना और उसको चला देना भूनते ये जितनी भूनी हुई रहते ना उतनी अच्छी लगती है और ये देखो इसको दाल चावल के साथ काओ ये आपके सिंपल से दाल चावल में भी नई रौनक ला देगी